दोस्तों, यह कहानी एक ऐसे समय की है जब युद्ध के बाद पृथ्वी पर ज़्यादा लोग नहीं बचे हैं और जो लोग बचे हैं उनके पास पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, जिसके लिए वो लोग हमेशा लड़ते रहते हैं। मूवी की शुरुआत में हमें मैक्स नाम के एक बंदे को दिखाया जाता है जो अकेले ही इस रेगिस्तान में सरवाइव कर रहा है, क्योंकि उसका कोई परिवार नहीं है और जो उसके परिवार के लोग थे वह उन्हें बचा नहीं सका। इस वजह से वो लोग बार बार उसे दिखाई देते रहते हैं। तभी मैक्स देखता है कि हमलावरों का एक ग्रुप उसकी तरफ आ रहा है। वह अपनी कार लेकर तुरंत वहां से निकल जाता है, लेकिन कुछ दूर जाकर ही वो लोग उसे पकड़ लेते हैं और बंदी बनाकर अपने साथ ले जाते हैं। जिन लोगों ने मैक्स को पकड़ा था वो इमोर्टन जो की आर्मी से थे। इमोर्टन जो बेहद ही क्रूर और घटिया किस्म का इंसान होता है, लेकिन ये लोग उसे अपना मसीहा मानते हैं और उसके लिए जान भी देने को तैयार रहते हैं। जब मैक्स को यहाँ लाया जाता है तो वो लोग उसके शरीर पर टैटू बनाते हैं और उस पर लिख देते हैं कि यह यूनिवर्सल डोनर है, यानी कि यह किसी भी आदमी को ब्लड दे सकता है। वो लोग ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि यहाँ के लोगों में एक अजीब प्रकार की बीमारी फैल गई है जिससे इन्हें ब्लड की जरूरत पड़ती रहती है। इसलिए ये लोग बाहर के कबीले के लोगों को गुलाम बनाते हैं और उनके ब्लड को यूज करते हैं। लेकिन जब वो लोग उसके शरीर पर इमोर्टन जो की मोहर लगाने वाले होते हैं तभी वह वहां से भाग जाता है, लेकिन उसके भागने की यह कोशिश नाकाम हो जाती है। इसके बाद हम इमोर्टन जो को बाहर आते हुए देखते हैं, जिसे सांस लेने के लिए एक मास्क पहनकर रखना पड़ता है। जब वह बाहर आता है तो लोग उसके नाम की जय जयकार करने लगते हैं। फिर वह उन लोगों के लिए पानी छोड़ता है, लेकिन कुछ देर बाद ही वह पानी के पाइप्स को बंद कर देता है, जिससे केवल कुछ ही लोगों को पानी मिल पाता है। इसके बाद हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम फ्यूरियोसा है। यह इमोर्टन जो की बेटी है और साथ ही यहाँ की आर्मी की कमांडर भी है। आज यह पास ही के एक इलाके में पेट्रोल और पानी की डील करने के लिए जा रही है। इसके साथ उनकी आर्मी का एक बड़ा काफिला भी जा रहा है, लेकिन प्लान के मुताबिक जिस इलाके में फ्यूरियोसा को जाना था वह वहां नहीं जाती, बल्कि अपनी ट्रक को दूसरी दिशा में घुमा लेती है। लेकिन इस बात का पता इमोर्टन जो को लग जाता है। वह उसका पीछा करने के लिए अपनी आर्मी को तैयार होने के लिए कहता है। उसकी आर्मी तैयारी में लग जाती है। तभी हम न्यूक्स नाम के एक सोल्जर को देखते हैं जो कि आर्मी के साथ जाना चाहता है और फ्यूरियोसा को पकड़कर इमोर्टन जो की नजरों में आना चाहता है, लेकिन खून की कमी की वजह से वो लोग न्यूक्स को अपने साथ नहीं ले जाना चाहते। न्यूक्स मैक्स की तरफ इशारा करके कहता है कि मेरे पास मेरा ब्लड बैंक है और वो लोग मान जाते हैं। अब ये लोग एक बड़े काफिले के साथ फ्यूरियोसा को पकड़ने के लिए निकल पड़ते हैं। मैक्स को न्यूक्स की कार के बोनट पर बांध दिया जाता है और उसमें से न्यूक्स को लगातार ब्लड की सप्लाई मिलती रहती है। तभी हमें फ्यूरियोसा को दिखाया जाता है जो कि एक दूसरे कबीले के इलाके में पहुंच जाती है। उस कबीले के लोग अपनी गाड़ियों से फ्यूरियोसा का पीछा करते हैं और उस पर हमला कर देते हैं। फ्यूरियोसा के लोग भी उनका जमकर मुकाबला करते हैं और जैसे तैसे उस इलाके को पार कर जाते हैं, लेकिन तब तक इमोर्टन जो की आर्मी उन तक पहुंच जाती है और उन पर हमला करने ही वाली होती है कि तभी वे अपने सामने एक रेतीला तूफान देखते हैं। फ्यूरियोसा के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता, इसलिए वह उस तूफान में एंटर कर जाती है। लेकिन न्यूक्स भी उसका पीछा करते हुए उसमें एंटर हो जाता है और अपनी गाड़ी में बहुत सारा पेट्रोल फैलाने लगता है ताकि वह फ्यूरियोसा की गाड़ी के सामने अपनी गाड़ी में ब्लास्ट करके उसे रोक सके। लेकिन तभी मैक्स पीछे से आकर उसे रोकने की कोशिश करने लगता है। तभी न्यूक्स की गाड़ी फ्यूरियोसा के टैंकर से टकराकर पलट जाती है। इसके कुछ देर बाद तूफान शांत हो जाता है। जब मैक्स को होश आता है तो वह देखता है कि उसका हाथ न्यूक्स के हाथ के साथ जंजीर से बंधा होता है। न्यूक्स बेहोश होता है, इसलिए वह उसको अपने कंधे पर उठाकर फ्यूरियोसा के टैंकर के पास आता है। वह वहां पर फ्यूरियोसा के साथ पांच और लड़कियों को देखता है जो कि इमोर्टन जो की पत्नियां थीं, जिनके लिए इमोर्टन जो फ्यूरियोसा का पीछा कर रहा था। मैक्स उन लड़कियों पर गन तान देता है और उनसे जंजीर को काटने के लिए कहता है। उनमें से एक लड़की जंजीर को काटने लगती है, लेकिन तभी फ्यूरियोसा मैक्स पर हमला कर देती है और तभी न्यूक्स को होश आ जाता है और वह फ्यूरियोसा को पकड़वाने में मैक्स की मदद करता है, जिससे मैक्स पूरे तरीके से फ्यूरियोसा को अपने कंट्रोल में ले लेता है। न्यूक्स को लगता है कि मैक्स उसकी साइड है, इसलिए वह मैक्स की जंजीर को काट देता है, लेकिन मैक्स किसी की भी साइड नहीं था, इसलिए वह न्यूक्स को धक्का मारकर फ्यूरियोसा के ट्रक को लेकर वहां से जाने लगता है। लेकिन कुछ दूर जाकर ही टैंकर अपने आप बंद हो जाता है। फ्यूरियोसा वहां आती है और मैक्स को बताती है कि उसने टैंकर में बटन्स का एक सीक्वेंस सेट कर रखा है जो केवल उसी को पता है, इसलिए यह टैंकर उसके बिना नहीं चलेगा। इसलिए मैक्स इन सबको टैंकर में आने देता है। अब ये सब लोग एक साथ आगे बढ़ते हैं। तभी सामने पहाड़ी इलाका आ जाता है जहां पर किसी और कबीले के लोग रहते हैं। फ्यूरियोसा बताती है कि मैंने कुछ पेट्रोल के बदले इनसे डील की है ताकि ये लोग हमें यहाँ से जाने दें। फ्यूरियोसा इस कबीले के सरदार से बात करने के लिए बाहर आती है और उससे कहती है कि मैं अपने वादे के मुताबिक तुम्हारे लिए पेट्रोल लेकर आई हूँ। इस पर उस कबीले का सरदार कहता है कि हमारी डील के अनुसार तुम्हें अकेले ही आना था, लेकिन तुम्हारे पीछे तो पूरी बारात आ रही है। फ्यूरियोसा अपने टैंकर से पेट्रोल टैंक को अलग करने ही वाली होती है कि तभी इमोर्टन अपनी आर्मी के साथ वहां पहुंच जाता है, जिसे देखकर उस कबीले के लोग उन पर फायरिंग करने लगते हैं, लेकिन वो लोग जैसे तैसे वहां से निकल जाते हैं। उस कबीले के लोग एक चट्टान को ब्लास्ट करके गिरा देते हैं, जिससे इमोर्टन जो की आर्मी के लिए रास्ता बंद हो जाता है। लेकिन इमोर्टन जो के पास एक ऑफ रोडिंग गाड़ी होती है जिसमें वह अपने कुछ सैनिकों के साथ उस रास्ते को पार कर जाता है। उन सैनिकों में न्यूक्स भी होता है जो कि इमोर्टन जो के लिए शहीद होना चाहता है। कुछ ही देर में ये लोग फ्यूरियोसा तक पहुंच जाते हैं। इमोर्टन जो फ्यूरियोसा को शूट करने ही वाला होता है कि तभी उन लड़कियों में से एक लड़की बाहर निकलती है जो कि प्रेग्नेंट होती है, इसलिए इमोर्टन जो उन पर शूट नहीं करता, बल्कि उनको रोकने के लिए उनकी स्टीयरिंग पर जंजीर से हमला करता है, जिससे उनकी स्टीयरिंग अटक जाती है और उनके टैंकर का बैलेंस बिगड़ जाता है, जिससे वह लड़की नीचे गिर जाती है जो दरवाजे पर लटकी हुई थी। उसको बचाने के चक्कर में इमोर्टन जो की गाड़ी भी पलट जाती है। वह बाहर आकर अपनी वाइफ को देखता है जो कि मर चुकी थी।
वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फ्यूरियोसा की गाड़ी में न्यूक्स छुपा हुआ था। इमोटन जो कि बची हुई चारों पत्नियों में से एक उसे देख लेती है। न्यूक्स उस लड़की को बताता है कि मैं अपनी जान देकर भी तुम लोगों को पकड़ना चाहता था और इमोटन जो की नजरों में एक अच्छा सोल्जर बनना चाहता था, लेकिन उन्होंने मेरी तरफ देखा भी नहीं। वह लड़की उसे समझाती है कि शायद उसके लिए शहीद होना तुम्हारी किस्मत में नहीं था, शायद तुम्हें किसी और मकसद के लिए चुना गया है। वहीं उनको चलते चलते अब रात हो जाती है, लेकिन तभी उनकी गाड़ी का टायर दलदल में धंस जाता है, जिससे गाड़ी आगे नहीं बढ़ पा रही थी। वहीं दूसरी तरफ इमोटन जो की आर्मी लगातार उनके नजदीक आए जा रही थी। तभी न्यूक्स उनकी गाड़ी को दलदल से निकलवाने में उनकी मदद करता है और उनकी गाड़ी दलदल से निकल जाती है। अब चलते चलते इनको सुबह हो जाती है। तभी फ्यूरियोसा को एक टावर दिखाई देता है, जिसे देखकर उसे याद आ जाता है कि यह वही जगह है जहां पर वह बचपन में रहा करती थी। वह उस टावर के पास जाती है और उस टावर पर जो लड़की होती है उसे अपना नाम और अपने कबीले का नाम बताती है और साथ ही अपना माँ का नाम भी बताती है। इतना सुनते ही कई सारी फीमेल बाइकर्स उसके पास आ जाती हैं। ये सभी फ्यूरियोसा को पहचान लेती हैं और उससे मिलकर बहुत खुश होती हैं। फ्यूरियोसा उन्हें बताती है कि उसके साथ चार और लड़कियां हैं जिन्हें वह ग्रीन प्लेस ले जाना चाहती है। इस पर वो औरतें उसे बताती हैं कि यहाँ का ग्रीन प्लेस तो रेगिस्तान में बदल चुका है, जहाँ से तुम आ रही हो वही एकमात्र ग्रीन प्लेस बचा है। यह सुनकर वह निराश हो जाती है। वह मैक्स से कहती है कि यहाँ से आगे हम बाइक से ग्रीन प्लेस की तलाश में जाएंगे, हमने तुम्हारे लिए भी एक बाइक छोड़ दी है, अगर तुम चाहो तो हमारे साथ आ सकते हो। इस पर मैक्स कहता है कि नहीं, यहाँ से मैं अपना रास्ता खुद चुनूंगा। फ्यूरियोसा उन औरतों के साथ अपने आगे के सफर पर निकल जाती है। तभी मैक्स को एक छोटी लड़की दिखाई देती है जिसे वह पास्ट में बचा नहीं पाया था। वह उससे कहती है कि तुमने हमें बचाने का वादा किया था। इसके बाद मैक्स अपनी बाइक से फ्यूरियोसा के पास पहुंच जाता है और उससे कहता है कि जिस तरफ तुम जा रही हो वहां तुम्हें नमक के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। हमें इमोटन जो के किले पर वापस जाना चाहिए, वहां पर ग्रीनरी के अलावा पानी भी है। अगर हमने उस किले पर कब्जा कर लिया तो सब ठीक हो जाएगा। उसकी इस बात से सब लोग सहमत हो जाते हैं और फिर से अपने टैंकर से इमोटन जो के किले की तरफ चल देते हैं। लेकिन इमोटन जो इन्हें वापस जाते हुए देख लेता है और वह समझ जाता है कि ये लोग उसके किले पर कब्जा करने जा रहे हैं। वह अपनी आर्मी के साथ उनका पीछा करने लगता है। काफी देर तक इनके बीच जंग चलती है। तभी फ्यूरियोसा जैसे तैसे इमोटन जो की गाड़ी तक पहुंच जाती है और उसके मास्क को उखाड़ फेंकती है, जिससे इमोटन जो की तुरंत ही मौत हो जाती है। लेकिन इमोटन के सैनिक अभी भी उनके पीछे पड़े हुए थे। उनको रोकने के लिए न्यूक्स अपने टैंकर को उनके सामने पलटा देता है और फ्यूरियोसा के लिए अपनी जान दे देता है। इस जंग में फ्यूरियोसा बुरे तरीके से घायल हो जाती है। मैक्स उसे अपना ब्लड देकर उसकी जान बचाता है। अब वो लोग इमोटन जो के किले के पास पहुंच जाते हैं। जब यहाँ के लोग देखते हैं कि इमोटन जो मर चुका है तो ये लोग फ्यूरियोसा को अपना लीडर मान लेते हैं और उसे ऊपर किले पर ले आते हैं। लेकिन मैक्स उनके साथ ऊपर नहीं जाता, वह अकेले ही अपने आगे के सफर पर निकल जाता है। फ्यूरियोसा उसे जाते हुए देखती है और उसके फैसले का सम्मान करती है। वहाँ पर सबके लिए पानी के पाइप्स को खोल दिया जाता है। लोग खुशी से झूम उठते हैं और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। आपको यह मूवी कैसी लगी हमारे comment बॉक्स में जरूर बताइए और अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।